तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है पहले हम नोडल्स ले लिए हैं और इसको पानी में बॉइल करने रख लिए है और हमें कड़ाई ले लिए हैं और उसमें थोड़े इंग्रीडियन्स अभी आट करेंगे फ्रेंट्स भोती इजी रेसिपी है तो जरूर ट्राइ कीजिएगा अपनी घरों में और हमारे वीडियो को लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा तो हम अपने कड़ाई में जो हैं भी तेल आट कर रहे है और हम एड़ करें है हाफ स्पून अद्रक जिंजर हाफ टेबिल स्पून जिंजर और इसमें हम एड़ कर रहे हैं एक ओन्यों वन ओन्यों हम इसमें एड़ किये हैं और इसको हम थोड़ा सौते कर लेंगे देखे फ्रेंड्स हमारे नूडल्स जो है इदर धीरे धीरे से बॉल हो रहे हैं तब तक हम आपारा मसाला हम तियार कर लेंगे अब हम इसमें एड़ करें कैरेट कैपसिकम और कैबेज पहले हम कैरेट को एड़ करके इसको थोड़ा गला रिंगे अब हम इसमें एड़ करें कैपसिकम और इसको हम थोड़ा सौते कर लेंगे सौते करने के बाद हम इसमें एड़ किये हैं कैबेज और कैबेज को भी हम थोड़ा सौते कर लेंगे तो देखिए फ्रेंड्स हमारे नोडल्स जो है बॉइल हो गए हैं तो हम इसको एक चानी लेके चान लेंगे चान के हम जो है साइड में रख लेंगे और हम इसमें एड़ करें तू टेबल स्पून सोया सॉस और वन टेबल स्पून वाइट वनीगर और इसको हम थोड़ा अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इसमें एड़ किये हैं भी हाफ टेबल स्पून अजीना मोटो और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आपको चाहिए हो तो आप माइगी मसाला भी आड़ कर सकते हैं जैसा हमने आड़ किये हैं और हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लेना ही था कि हमारे नूडल्स में अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लेना ही था कि हमारे नूडल्स में जो मसाला हम कुक किये हैं उसमें नूडल्स में अच्छे से मिक्स हो जाएं तो चलिए हम मिक्स कर लिए हैं और थोड़ा बाकी रह गया जो हम मिक्स कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि हमारे नूडल्स तयार हो गया है दिखे फ्रेंट्स कितना अमेजिंग और कितना यमी लग रहा है तो हमारे नूडल्स अभी सर्फ करने के लिए तयार है तो अब देख सकते हैं कि किस तरह इसका कलर आया है और किस तरह इसका टेक्स्चर लग रहा है बहुती अमेजिंग और बहुती डिलीशिस लग रहा है तो ज़रूर अपने गरों में ट्राइक कीज़ेगा और हमारे चैनल को लाइक करें शेर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत खुलेगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में विध अमेजिंग रिसिपी टेक केर, अलाहाफ़स